उस टाइम इतने पैसे भी नहीं थे और शायद उतने पैसे होते तो भी मैं प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन नहीं लेता। तो मेरे घर एक सोसाइटी के well known well educated person आए हुए थे। उन्होंने मेरे से कहा कि दुर्गेश, तुम्हारे बस की तो है नहीं डॉक्टर बन पाना, तुम झोला छाप डॉक्टर क्यों नहीं बन पा बन जाते। ये बात उन्होंने मेरे से हंसते हुए कही थी, मजाक उड़ाते हुए कही थी। रिजल्ट के कुछ ही दिनों के बाद मेरे आँखों के सामने मेरे दादाजी की डेथ हो गई। मैं कुछ भी नहीं कर पाया। मेरा वो पहला केस था जब मैंने किसी पेशेंट की जान बचाई थी। जब हुआ धनुर्धर मैं नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषव्यंग सदा बरसाता था। नमस्कार, मेरा नाम Dr Durgeshwar Mishra है। मैंने अपना mbbs Indira Gandhi medical college से कंप्लीट किया है। मैं यूपी के एक बहुत ही छोटे से शहर देवरिया से बिलोंग करता हूँ। मेरी फैमिली में मेरे माताजी, पिताजी, दादाजी, दादी जी और चार बुआ लोग थीं। एक हंसता खेलता परिवार था। फिर धीरे धीरे मैं जब एक साल का हुआ तो एक एक्सीडेंट में मेरे पिताजी की डेथ हो गई और वो टाइम मेरे फैमिली के लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट रहा। फिर क्लास टेंथ का रिज़ल्ट आया, मैं अच्छे मार्क्स से पास हुआ, बट ये खुशी ज़्यादा दिन तक नहीं रही। रिज़ल्ट के कुछ ही दिनों के बाद मेरे आँखों के सामने मेरे दादाजी की डेथ हो गई। मैं कुछ भी नहीं कर पाया। क्लास टेंथ में पढ़ने वाला बच्चा कर भी क्या सकता था। वही मोमेंट था जब मैंने डॉक्टर बनने का सोचा और क्लास इलेवेंथ में बायो लिया। उस टाइम मुझे कोई ये बताने वाला भी नहीं था कि तुम इलेवेंथ ट्वेल्थ में अर्ली स्टार्ट कर लो, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में अर्ली स्टार्ट करने से फ़ायदा रहता है। फिर मैंने एक यूपी की कोचिंग ज्वाइन करी और जो यूपी में तो काफ़ी अच्छा था, बट ऑल इंडिया लेवल पे जो कंपटीशन होता है उसके हिसाब से वो कुछ भी नहीं था। फिर मैं कोटा गया और इंडिया की जो सबसे अच्छी कोचिंग है उसको ज्वाइन किया। धीरे धीरे दो महीने, चार महीने, छः महीने, आठ महीने बीते और एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आया। उस एग्ज़ाम में मेरी मार्जिनल रैंक थी और मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था। कोई गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट नहीं हो रहा था और प्राइवेट कॉलेज का कोई विकल्प नहीं था। उस टाइम इतने पैसे भी नहीं थे और शायद उतने पैसे होते तो भी मैं प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन नहीं लेता। फिर मैं घर वापस आया, सब लोग ताने मार रहे थे, तरह तरह की बातें कर रहे थे कि हो गए सपने पूरे, डॉक्टर बन लिया, इतना आसान नहीं होता डॉक्टर बनना। फिर मैंने कोटा की जो मैंने कोचिंग करी थी उसी का टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया, बिकॉज़ मेरे पास नोट्स ऑलरेडी थे।
एवरी संडे टेस्ट होता था, हर संडे को मैं और मेरा एक फ्रेंड हम लोग टेस्ट देने जाया करते थे। और एक हफ्ते का जो टाइम होता है उसको कैसे मैंने प्लान किया था इसको मैं थोड़ा ब्रीफ करना चाहूँगा। सबसे पहले जो मेरे कोटा के नोट्स थे उसको मैं पढ़ता था। उसके बाद जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं NEET के उसको लगाता था। उसके बाद जो जेईई मेंस और एडवांस के क्वेश्चंस होते थे उसको लगाता था, क्योंकि जो नी जो NEET के क्वेश्चन है वो ऑल इंडिया में सभी बच्चे लगा रहे होते हैं, लेकिन अगर आप जेईई मेंस जेईई एडवांस जैसे एग्ज़ाम के क्वेश्चंस लगाते हैं तो आपका लेवल एक अलग मुकाम पे पहुंचता है। हर हफ्ते को मैंने ऐसे ही प्लान किया और जैसे जैसे एक टेस्ट दो टेस्ट बीता तो मेरी रैंक टॉप ट्वेंटी में आने लग गई थी। लास्ट के जब दो महीने बचे थे तो मेरे घर एक सोसाइटी के well known well educated person आए हुए थे। उन्होंने मेरे से कहा कि दुर्गेश, तुम्हारे बस की तो है नहीं डॉक्टर बन पाना, तुम झोला छाप डॉक्टर क्यों नहीं बन पा बन जाते। ये बात उन्होंने मेरे से हंसते हुए कही थी, मजाक उड़ाते हुए कही थी। मैंने भी उनका हंसते हुए जवाब दिया कि देखते हैं, और इतना कह के मैं वहाँ से वापस अपने रूम में चला गया। लास्ट के दो महीने बचे थे, जो मेरी पढ़ाई की इंटेंसिटी थी वो मैंने और बढ़ा दिया था। और जब भी मैं मॉक टेस्ट देता था और लास्ट दो महीने में मैं उनकी बात ज़रूर रिकॉल करता था, याद करता था कि उन्होंने मेरे से कहा था कि तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, तुम डॉक्टर नहीं बन पाओगे। मेरा माइंडसेट हमेशा से बहुत ही पॉजिटिव रहा है और उनकी कही हुई बातों को भी मैंने बहुत ही पॉजिटिवली ही लिया। फिर धीरे धीरे मेन एग्ज़ाम की डेट आई और एग्ज़ाम स्टार्ट होने के पहले भी मैंने उनकी बातों को रिकॉल किया था और एक स्माइल के साथ पेपर स्टार्ट किया। मुझे आज भी याद है कि मैं दिल्ली में था जब रिज़ल्ट आया। वो मेरे लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट रहा। मेरी काफ़ी अच्छी रैंक आई और मुझे यह पता चल गया था कि मुझे कोई ना कोई बहुत ही अच्छा कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा। वहाँ पे मैं उस दिन चीखना चाहता था, चिल्लाना चाहता था, लोगों को ये बताना चाहता था कि जो मैंने सपना देखा है वो मैंने पूरा किया। फिर मैंने घर कॉल किया, मैंने बताया कि मेरा सिलेक्शन हो गया है। सब लोग बहुत ही भावुक हुए, रोने लग गए थे। काफ़ी इमोशनल मोमेंट रहा वो। फिर मेडिकल कॉलेज का पहला दिन जो ओरिएंटेशन सेशन होता है, काफ़ी एक्साइटिंग रहा। नए दोस्त बने, खूब मौज मस्ती हुई। फर्स्ट ईयर बीता, सेकेंड ईयर बीता। थर्ड ईयर में अगेन एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुआ। फ्रेंड का कॉल आया, जूनियर फ्रेंड का। उसने मेरे से कहा कि उसका सिलेक्शन हो गया है।
और साथ में उसने ये भी बताया कि आपने जैसे जैसे कहा था वैसे वैसे मैंने पढ़ा और जो मुझे चाहिए था वो मिल गया। ये सुन के मेरे जो पाँव थे जिन सीढ़ियों पे थे वहीं रुक गए थे। उस दिन मुझे इतनी खुशी हुई और ये रियलाइज़ हुआ किसी को एक स्टेप आगे बढ़ा के उसके मंजिल तक पहुंचा के इतनी खुशी महसूस की जा सकती है। हमारी इंटर्नशिप स्टार्ट हुई। इंटर्नशिप का पहला दिन ड्रीम होता है हर एक मेडिको का, डॉक्टर्स का, कि वो हॉस्पिटल में जाए, ओपीडी अटेंड करे, पेशेंट को ट्रीट करे। सब कुछ बहुत ही एक्साइटिंग रहा। फिर कुछ समय के बाद, दो महीने, चार महीने, छः महीने के बाद कोविड टाइम था और मेरी ड्यूटी आईसीयू में लगी थी। वहाँ पे मैं और एक सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर थे, हम दोनों बैठ के केस शीट लिख रहे थे। फिर अचानक से सिस्टर की अंदर से चिल्लाने की आवाज़ आई, डॉक्टर प्लीज़ कम, एक पेशेंट है जिसका हार्ट रेट एस पी ओ टू लगातार नीचे गिर रहा है, ड्रॉप हो रहा है। हम लोग दौड़ते हुए अंदर गए, पेशेंट को एग्जामिन किया और हमने सी पी आर देने का डिसीजन लिया। सी पी आर वो होता है जो आप मूवीज़ में देखते हैं, एक डॉक्टर होता है, चेस्ट को ऐसे कंप्रेस कर रहा होता है, ऑक्सीजन दे रहा होता है। और जो सी पी आर की जो ड्यूरेशन थी, ना जाने मुझे क्यों इतनी लंबी महसूस हो रही थी। थोड़ी समय के बाद गेस व्हाट, वो पेशेंट बच गया। मेरा वो पहला केस था जब मैंने किसी पेशेंट की जान बचाई थी। उस दिन मुझे महसूस हुआ, रियलाइज़ हुआ कि मेडिकल प्रोफेशन कितना नोवेल प्रोफेशन है, कितना रिवार्डिंग प्रोफेशन है, जिसमें आप पेशेंट की लाइफ को डायरेक्टली टच कर पाते हो। इसी के साथ मैं josh talks NEET को धन्यवाद कहना चाहूँगा, जो कि बहुत ही अच्छा काम कर रही है। मैं भी जब प्रिपेयर करता था तो ये जो मोटिवेशनल वीडियोज़ आते हैं उनको देखा करता था, क्योंकि ये जब प्रिपरेशन का जो फेज होता है काफ़ी मुश्किल भरा रहता है। कई बार स्टूडेंट्स डिप्रेशन में चले जाते हैं, लेकिन ये वीडियो जो आते हैं रेगुलरली आते रहते हैं NEET josh talks के, उनको देख के उनको भी एनर्जी मिलती है कि ये बंदा जब कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता। Thank you very much.